नमस्कार, मैं अजीत भारती। जैसे जैसे चुनाव के फेज निकलते जा रहे हैं, रवीश कुमार जी के मैं ही इकलौता सही पत्रकार हूं होने का घमंड जो है चरम की ओर पहुंचता जा रहा है। आज उन्होंने आज तक के एक न्यूज़ एंकर निशान्त चतुर्वेदी को अपनी टाइपिंग स्पीड का शिकार बनाया है। रवीश कुमार आदतानुसार जो है नहीं वो भी उसमें घसीट लाए, क्योंकि वो रवीश कुमार हैं और उनके भक्तों की संख्या आज भी लाखों में तो है ही, भले ही नीचे ज़्यादातर गाली गलौजी होता है उन पर। हुआ यूं कि Rabri devi ने कुछ ट्वीट किया तो निशान्त चतुर्वेदी ने लिखा कि Rabri devi तीन बार Twitter बोलकर दिखा दे। इस पर Rabri devi ने ट्वीट कर बताया कि उन्होंने उनके जैसे पत्तलकारों से पसीना पोंछवाया है और वो bihar की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, वो भी लोकतांत्रिक तरीके से कुल आठ साल। ये मामला चतुर्वेदी और Rabri devi के बीच का था। फिर रवीश कुमार आए और बताने लगे कि इस तरह की प्रतिक्रिया चतुर्वेदी जी को जाति के सामाजिक अहंकार और गोदी मीडिया के चापलूस होने से आता है। उसके बाद उन्होंने जो ज्ञान धारा बहाई है उससे बस यही लगता है कि रवीश जी को हर उस व्यक्ति का विरोध करना है शब्दों की मदद से जो उनके हिसाब की पत्रकारिता नहीं करता, उनके हिसाब की बातें सोशल मीडिया पर नहीं लिखता, उनके बताए आचरण नहीं करता। आगे रवीश कुमार ने वही किया जिसमें उनकी महारत हासिल है, जिसके परिवार के ऊपर राबड़ी सहित bihar को सुव्यवस्थित तरीके से बर्बाद करने का अपराध चिपका हुआ है, उसे जाति, महिला और निचले तबके से होने को लेकर डिफेंड करना, जैसे कि विक्टिम पूरा bihar नहीं, Rabri devi. पहली बात जो रवीश कुमार को क्लियर कर लेना चाहिए वो यह है कि Rabri devi कोई महिला नेता नहीं है। अगर लोकतांत्रिक तरीकों की बात हो रही है तो रवीश कुमार मोदी को सुप्रीम लीडर किस हिसाब से कर रहे थे the wire वाले प्रोग्राम में, वो बता दे मुझे। मोदी भी निचली जाति से आए हैं, मेहनत की, दर दर भटके और सत्ता की सीढ़ियां चढ़े, लेकिन पानी पीकर मोदी को गरियाते हुए उन्हें ये बात का, इस बात का ज्ञान नहीं हुआ रवीश को। खैर, Rabri devi वंचित और पिछड़ी नहीं बल्कि एक मुख्यमंत्री की पत्नी भी है, स्वयं मुख्यमंत्री भी रही हैं, तो उनके दबे कुचले होने का तर्क तो वाहियात ही है। दूसरी बात, उस दौर के bihar को याद करता हूं तो लोकतंत्र की तस्वीरों में मतपेटियों को लेकर भागते गुंडे और विरोधियों के इलाके में मतपेटियों में इंक डालने से लेकर उन्हें आग के हवाले करने तक की तस्वीर याद आती है। या तो रवीश की पैदाइश 2005 के बाद की है या फिर वो कम से कम 20 साल जो है कोमा में रहे होंगे और 2005 में ही जगह तो उन्हें वो दौर जो है याद नहीं है। जो नेता पूरा चुनाव मैनेज कर लेता था, लोगों तक विकास पहुंचने ही नहीं देता था, शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद किया कि लोग सोच ही ना सके, उसे मैं दबा कुचला मानकर उसके चरण पूजूं। फिर रवीश मायावती और ममता को भी खींच लाए कि लोगों ने उनके रंग रूप का भी मजाक उड़ाया, उन्हें टारगेट किया। रंग रूप का मजाक उड़ाने वाले विक्षिप्त लोग होते हैं, लेकिन मायावती और ममता के सत्ता में होकर कानून और भ्रष्टाचार में लिप्त होने के कारण उन्हें टारगेट किया गया, रंग रूप के कारण नहीं।
वही तो आपका काम है ना रवीश जी, सत्ता के खिलाफ खड़े रहना, या फिर सत्ता का मतलब बस मोदी ही है। आप Rabri devi को डिफेंड कर रहे हैं, जिसमें इतनी हिम्मत है कि वो लिखती है, उसने पत्रकारों से पसीने पुछवाए हैं। कोई पूर्व मुख्यमंत्री जब पत्रकारों से पसीना पछवाने की बात करती है तो उसके पीछे किस तरह की सोच रही होगी? क्या यह सत्ता का नशा नहीं है? या फिर इसे आप इग्नोर कर देंगे क्योंकि उसके नाम से पता चलता है कि इतिहास के किसी मोड़ पर ऐसे नाम वाले लोग वंचित, पिछड़े और सताए हुए लोग थे। इससे यह साबित नहीं होता कि Rabri devi भी उसी क्लास से आती हैं। सत्ता का यही नशा इसी तरह के सिस्टम में राजदेव रंजन नामक पत्रकार की हत्या की जाती है। ऐसी ही दम्भ भरती महिला नेत्री के राज्य में एसिड से नहलाकर लोगों को मार दिया जाता है और आप उसे महिला और निचली जाति का होने का बताकर जो है डिफेंड कर दो पैसा शर्म कर लीजिए महाराज। निशान्त चतुर्वेदी ने अगर यह जवाब न लिखा होता तो मैं लिखता। मैंने तो वीडियो भी बनाया था जिसमें तेजस्वी अपराधी लालू का पुत्र होने के बावजूद खुद को शेर का बेटा बताकर दम भर रहा था। तो क्या यह मेरी किसी खास जाति से होने का अहंकार है या फिर मुझे अपनी परिस्थितियों को समझकर बोलना ही नहीं चाहिए? किसी के पूरे परिवार ने अरबों के घोटाले किए और पूरी स्कूली व्यवस्था जो बर्बाद कर दी और कोई उसका उपहास करता है तो ये उसकी जाति से आप जोड़ देते हैं। फिर से सुनिए और गौर से सुनिए, Rabri devi उच्च वर्ग से ताल्लुक रखती है, वो वंचित नहीं है। अगर वो वंचित है तो मुझे भी वैसा ही वंचित बनना है। Rabri devi को घेरने का हक, उसका मजाक उड़ाने का हक हर उस बिहारी को है जिसकी पूरी जिंदगी लालू और उसके परिवार के कारण जो है मजाक बनकर रह गई। बिहारी को गाली किसने बनाया, इसकी जिम्मेदारी भी क्या हम ही उठाते चले? ये एक बेहयाई है कि Rabri devi को कोई किसी भी बात पर डिफेंड करने के लिए पीड़िता की तरह बता रहा है। Rabri devi ने शोषण किया है, लालू यादव ने शोषण किया है, इन दो मुख्यमंत्रियों ने bihar को तबाह किया है, इसलिए इनको पड़ने वाली गालियां और उपहास के शब्द इनके निकम्मेपन और भ्रष्टाचार पर है, ना कि इस बात पर कि वो कैसे दिखती है, किस जाति से है और इनका समाज कैसा है। इतने अरबों का घोटाला करने के बाद, पूरे पटना और बाहर में संपत्ति बनाने के बाद लालू या राबड़ी का अपनी जाति या उस जाति की वर्तमान स्थिति से कोई ताल्लुक नहीं रह जाता। ये लोग भारत के एक प्रतिशत वैसे लोगों में आते हैं जिनके पास भारत की आधी जनसंख्या के बराबर की संपत्ति होगी। इसलिए Rabri devi चाहे महिला हो, यादव जात से हो, पिछड़े राज्य से आती हो, ये सारी बातें एक्सीडेंटल हैं। अब इन बातों का Rabri devi से कोई लेना देना नहीं। रवीश कुमार दूसरे पत्रकारों को ज्ञान भी देते रहते हैं आजकल। रवीश जी ने निशान्त चतुर्वेदी के बारे में अपने लेख के अंतिम हिस्से में जो लिखा है उससे ज़्यादा वाहियात बातें कोई कर भी नहीं सकता। रवीश जी लिखते हैं कि निशान्त चतुर्वेदी जैसे लोग एंकर बना दिए गए हैं।
कमाल की बात यह है कि रवीश जी, आपके हाथ में पूरी दुनिया के हर टीवी शो के एंकर बनाने की शक्ति नहीं है। आप ये तय नहीं करेंगे कि कौन क्या बना दिया गया है, किसको कैसा बना दिया जाना चाहिए। एंकर तो आप भी हैं जो हर रात 40 मिनट अपने दर्शकों का समय बर्बाद करते हैं। आपको भी तो किसी ने एंकर बना ही दिया है, वरना आपको रिपोर्टिंग करनी थी, वही करते रहते। आपके पास तो यह चुनाव करने का विकल्प रहा होगा, लेकिन आपने एंकर बनना चुना। और विडंबना यह है कि आप रिपोर्टरों की होती कमी पर रोना रोते हैं और लोगों को कहते फिरते हैं कि टीवी मत देखिए, टीवी मत देखिए। आपने जो निशान्त चतुर्वेदी को सिर्फ टाइटल में चतुर्वेदी के होने के वजह से टारगेट किया है, जज किया है और उनकी परवरिश तक पहुंच गए, तो फिर उसी तरीके से कोई आपकी परवरिश तक भी पहुंच सकता है। ब्रजेश पांडे वाली बात किस परवरिश से आती है? आप तो संदेह छोड़िए, आशंका पर भी प्राइम टाइम करके लोगों से इस्तीफा मांगते फिरते हैं। फिर नैतिकता का इतना बड़ा टोकरा लेकर घूमने वाले रवीश ने bihar के सेक्स रैकेट कांड पर कितने मिनट बोला या लिखा? आप कहते हैं कि एंकर मैनेज किए जा रहे हैं। ये कितनी अजीब बात है कि आपको यह कहना पड़ रहा है। ये बात तो हर व्यक्ति को किसी भी संस्था को ज्वाइन करने से पहले बताया जाता है कि उसे संस्था के मुताबिक चलना है, ये उसकी चॉइस होती है। मैनेज तो आप भी हो रहे हैं, वरना प्रणय रॉय की जगह सुभाष चंद्रा पर मनी लॉन्ड्रिंग के 5000 करोड़ के आरोप होते तो आपके गले की नस जो है फट चुकी होती है अब तक। इसलिए शब्दों का इस्तेमाल गलत कार्य के लिए मत कीजिए, किसी दिन उंगली जवाब दे देगी और गला जो है सूख जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि ज्ञान का इस्तेमाल गलत कार्य के लिए हो तो वो ज्ञान जो है गायब हो जाता है। आपको कुंगफू आती है तो उसको सेल्फ डिफेंस के लिए रखिए, राह चलते किसी को नान चाकू से पीटिए मत। ज्ञानी व्यक्ति के शब्द दोधारी तलवार की तरह होते हैं, वो शब्दों के खेल से दोनों तरह की बातें समय देखकर लिख सकता है, कन्विंसिंग। इसी ममता और मायावती को भ्रष्ट साबित करने के लिए आपके मैनेजमेंट से अगर फरमान आएगा तो आपको तुरंत मायावती के पुतले, पार्क, घोटाले याद आने लगेंगे। तब आप तुरंत बताएंगे कि बंगाल के हर जिले में दंगे हो रहे हैं, चिट फंड स्कैम के तार सीधे मुख्यमंत्री तक जुड़े हुए। लेकिन अभी वो समय नहीं है, इसलिए आज आपको ये ये सारे पावरफुल लोग अचानक से सताए हुए वंचित लोग नजर आने लगे। इनको सबने स्वीकारा है रवीश जी। इनको अगर कोई नकारात्मक तरीके से देखता है, उपहास करता है, तो वो इन लोगों के विक्टिम है। पूरा राज्य ऐसे भ्रष्ट नेताओं का विक्टिम है। और अगर वंचित तबके, पिछड़ी जाति और भेदभाव के शिकार लिंग के लोग जनप्रतिनिधि बनकर पूरे राज्य को लूटते हैं, हत्याएं करवाते हैं, घोटाले करते हैं, तो फिर उन्हें इन विशेषणों के पीछे छुपने का कोई हक नहीं। नमस्कार। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आप चाहते हैं कि हम इसी तरह के वीडियो और भी बनाते रहें तो इसे शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों से सब्सक्राइब करवाइए अगर आपने खुद कर रखा हो। बहुत बहुत आभार आपका, जुड़े रहिए, धन्यवाद।